Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Ram Manohar Lohia and Socialism के बारे में। Ram Manohar Lohia and Socialism. तो देखिए, आपको ये डेमोक्रेटिक रिसर्जेंस की जब हम बात कर रहे हैं, जो चैप्टर का नाम बदल के डेमोक्रेटिक रिसर्जेंस किया है, तो इसमें जो एडिशनल टॉपिक्स है वो यही बता रहे हैं कि किस तरह से इंडिपेंडेंस के बाद में अलग-अलग पॉइंट पे एक भूचाल आया है जिसने कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी को जीवित रखा है। ठीक है, कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी के लिए क्या किया है, एक तरह से कह सकते हैं ना, टॉनिक का काम किया है। तो जयप्रकाश नारायण और उनका जो आइडिया था टोटल रेवोल्यूशन का, वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट था जो हमने आपको पिछले वीडियो में डिस्कस किया। अब हम बात करते हैं Ram Manohar Lohia and Socialism. अब देखो, Ram Manohar Lohia की डेथ I guess शायद 1965-67 के आसपास हो गई थी, तो ये उस टाइम पीरियड तक तो नहीं आ पाए थे जब कह सकते हैं कि डेमोक्रेटिक रिसर्जेंस वाला जो पार्ट है वो अपने पीक पे था। ठीक है, नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट पहली बार बनती कंट्री में, उस टाइम पीरियड तक तो ये थे नहीं। लेकिन क्या होता है ना, इंसान रहे ना रहे, विचार रहना जरूरी है। तो इनके विचार क्या थे देखो, तो Ram Manohar Lohia and Socialism, तो नो डाउट आप सोशलिज्म के बारे में तो आप जानते ही हैं, इन्होंने ऐसा क्या अलग बात बता दिया, फिर उन्होंने क्या ऐसा अलग कर दिया। तो अगर आप ध्यान देंगे तो आपने जो अभी तक की पॉलिटिक्स के बारे में मैंने आपको बताया, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में बताया, तो मैंने आपको कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के बारे में भी बताया था। तो इंडिपेंडेंस के पहले से ही इनका एक एक्टिव इन्वॉल्वमेंट रहा है इंडियन पॉलिटिक्स में। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के फाउंडिंग मेंबर की तरह थे, और कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के बाद में, इंडिपेंडेंस के बाद में भी जैसे जब पार्टी अलग होती है, ठीक है, तो प्रजा सोशलिस्ट पार्टी वगैरह बनती है। तो हर जगह आप जैसे देखेंगे Ram Manohar Lohia का टिल्टेशन टुवर्ड्स Socialism, Socialism के टुवर्ड्स इनका जो प्यार था वो आपको अलग ही झलकने को देखने को मिल जाएगा। सोशलिज्म बेसिकली एक आइडिया ही उस चीज पर डिपेंडेंट है कि इनइक्वालिटीज को कैसे खत्म किया जाए, तो सोशलिज्म एक आंसर बनता है। ठीक है, इनइक्वालिटी को कैसे खत्म किया जाए, इक्वलिटी को कैसे स्टैब्लिश किया जाए, उन सारी चीजों में विश्वास रखते थे। ठीक है, तो Ram Manohar Lohia has been one of the main proponent of socialism in India. He campaigned the idea, ठीक है, he campaigned the idea of democratic socialism. अब डेमोक्रेटिक सोशलिज्म में मतलब क्या है, देखिए डेमोक्रेसी में विश्वास रखोगे आप तो डेमोक्रेसी एक तरह से इंडिविजुअल लिबर्टी, राइट्स वगैरह इन सारी चीजों पर फोकस करती है। और जब आप डेमोक्रेसी को सोशलिज्म के साथ जोड़ देते हो ना, तो उसके एक एडवांटेज है क्या, कि आप समाज जैसा आप इंडिविजुअल के लिए राइट्स, लिबर्टी, डेवलपमेंट के बारे में सोचते हो डेमोक्रेसी में, वैसा आप समाज के लिए भी सोचने लगते हो। ठीक है, तो डेमोक्रेसी और सोशलिज्म को एक साथ जब जोड़ोगे ना, तो उसमें इंडिविजुअल अलॉन्ग विथ सोसाइटी, तो which is very much similar with the idea of कह सकते हैं जयप्रकाश नारायण। और ऐसे अगर स्कॉलर, स्कॉलर पर्सपेक्टिव से देखोगे तो अलग भी है दोनों चीजें, लेकिन आप समझोगे तो डेमोक्रेटिक सोशलिज्म क्या है कि वो जो डेमोक्रेसी है उस डेमोक्रेसी को आप सोशलिस्ट चश्मे से देखने की प्रयास करते हो। ठीक है, तो while associating his socialism with democracy, Lohia considered both capitalism and communism equally irrelevant for Indian society. अब देखो क्या है, अगर आप देखेंगे कैपिटलिज्म, तो capitalism is more tilted toward democratic सिस्टम, ठीक है, कैपिटलिज्म आपको डेमोक्रेसीज में बहुत ज्यादा देखने को मिल जाएगा, जैसे यूएसए हार्ड कोर डेमोक्रेसी तो हार्ड कोर कैपिटलिस्ट सिस्टम, ठीक। और अगर आप कम्युनिज्म की बात करोगे तो कम्युनिज्म में आपको क्या देखने को मिल जाएगा, सोशलिज्म और कम्युनिज्म एक जोड़ी में देखने को मिल जाएंगे। तो जब Ram Manohar Lohia democratic socialism की बात करते हैं ना, तो ना वो कैपिटलिज्म की तरफ जा रहे हैं ना वो कम्युनिज्म की तरफ जा रहे हैं, एक सेंट्रिस्ट व्यू ले रहे हैं, ठीक है। तो while associating his socialism with democracy, Lohia considered both capitalism and communism equally irrelevant for Indian society. तो उन्हें ऐसा लगा कि एक्सट्रीम में जाके कैपिटलिज्म पे विश्वास करना या फिर एक्सट्रीम में जाके कम्युनिज्म पे विश्वास रखना, दोनों ही इंडियन सोसाइटी के लिए इररिलेवेंट है। Focus should be on the centre, ठीक है, एक सेंटरिस्ट व्यू बनाने की कोशिश करिए। अब अगर आप देखेंगे तो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल जो है, डेमोक्रेटिक सोशलिज्म का जो इनका प्रिंसिपल है, तो इस principle of democratic socialism has two objectives, दो ऑब्जेक्टिव्स हैं। क्या? पहला ऑब्जेक्टिव जिसे देखोगे तो the economic objective in the form of food and housing, ठीक है। तो इकोनॉमिक, अब डेमोक्रेटिक सोशलिज्म का ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा, तो सबसे पहले जिसे अगर आप देखोगे, आप सोशलिज्म की भी बात कर रहे हैं, डेमोक्रेसी की भी बात कर रहे हैं, एक साथ दोनों को जोड़ के देख रहे हैं, तो आदमी का इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स जो है वो फुलफिल हो, तो खाने के लिए क्या रहे, खाना रहे, और सिर छुपाने के लिए उसके पास क्या रहे, घर रहे। तो food and housing economic factor हो गया, लेकिन अब सिर्फ खाना दे दिया और घर दे दिया, लेकिन आपके पास कोई राइट्स नहीं है, आपके पास कोई आजादी नहीं है, वो भी सही नहीं होगा, ठीक है। तो आपने सोशलिस्टिक व्यू तो दिखा दिया, डेमोक्रेटिक सोशलिज्म में क्या देखने को मिल रहा है आपको, दो ऑब्जेक्टिव्स पूरे करना है कि एक तो आपको मतलब चश्मा कुछ ऐसा होगा कि इधर वाला कलर अलग, इधर वाला कलर अलग, तो आपको एक तो क्या होगा कि वो इक्वालिटी वाली जो बात है, जो सोसाइटी में इनइक्वालिटी खत्म करना है, तो वो आप ऐसे करेंगे कि डेमोक्रेटिक सोशलिज्म में आप एक इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव रखेंगे कि there should be equality in terms of food, in terms of housing etcetera, ठीक है, वो आप अचीव कर रहे हैं साथ ही साथ में। लेकिन अब क्या है, सिर्फ खाना और घर दे दिया, लेकिन देर आर नो राइट्स, ठीक है, देयर इज नथिंग, मतलब ये रहता है ना कि आदमी की कुछ पॉलिटिकल एस्पिरेशंस रहती है, आदमी कुछ अधिकार चाहता है, वो भी तो दो। तो the non economic objective of democratic socialism in the form of democracy and freedom, ठीक है, तो डेमोक्रेसी और फ्रीडम की भी बात की जा रही है, अधिकारों की बात की जा रही है। तो एक फ्यूजन देखने को मिलेगा आपको Ram Manohar Lohia के सोशलिज्म में, जिसमें he is going with socialism, he is going with democracy, ठीक है, and he is neither going in the extreme part, एक सेंट्रिस्ट व्यू लेके चल रहे हैं वो। समझ में आई इतनी कहानी? ठीक है, तो इतनी कहानी समझने के बाद जैसे आगे बढ़ते हैं तो लोहिया एडवोकेटेड चौभुजा या फिर चौखंबा राजनीति भी कहा जाता है, चौभुजा राजनीति भी कहा जाता है, फोर पिलर पॉलिटिक्स भी कहा जाता है इसे, ठीक है। तो अब ये ध्यान रखना, ये फैक्चुअल इंपॉर्टेंट हो जाता है। टर्म टू, जैसे मैंने आपको बताया कि एडिशनल मटेरियल जो है, तो एडिशनल मटेरियल में से क्वेश्चन जो आ रहे हैं तो उसमें फैक्चुअली आपको थोड़ी थोड़ी चीजें ध्यान रखना रहती है। तो who advocated the idea of Chaubhuja राजनीति, ठीक है, या फिर फोर पिलर पॉलिटिक्स, तो Ram Manohar Lohia was the person. तो जिस तरह से आप देखेंगे जयप्रकाश नारायण ने तीन लेयर की बात करी थी, यहाँ पे इन्होंने चार पिलर्स की बात करी है। कोई भी चीज चार पिलर पे ही चल, मतलब जैसे गाड़ी भी आपकी तो वो चार टायर पे ही चलती है, ठीक है। अगर कोई बिल्डिंग बनाई है तो चार पिलर पे ही खड़ी रहती है। ऑटो की बात अलग है, ठीक है, तीन टायर पे दौड़ लगा जाता है। तो यहाँ जैसे अगर आप देखेंगे तो इन्होंने क्या है, चौभुजा राजनीति की बात करी, in which he opines four pillars of politics as well as socialism, ठीक है। तो पॉलिटिक्स में, सोशलिज्म में हर तरह से जैसे आप देखोगे तो चार पिलर की बात करी उन्होंने, नीचे से समझो तो विलेज, डिस्ट्रिक्ट, रीजन और सेंटर। मतलब क्या है कि village level, district level, village से ही डिस्ट्रिक्ट बनेंगे, डिस्ट्रिक्ट से ही रीजन या फिर प्रोविंस बनेंगे, और वो प्रोविंस से ही सेंट्रल लेवल पे आप सेंटर तक पहुंच पाओगे। तो इस तरह से उन्होंने क्या है कि पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की भी बात करेगी, सेंट्रलाइजेशन ना हो बहुत ज्यादा, ये डिसेंट्रलाइजेशन की बात करी उन्होंने कि अलग अलग लेवल पे आपको क्या देखने को मिलेगा, अलग अलग लेवल पे आपको पॉलिटिक्स देखने को मिलेगी। सोशलिज्म अगर आप वेलफेयर करने की बात कर रहे हैं तो वो भी आपको अलग अलग लेवल पे करना पड़ेगा, विलेज लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, रीजनल लेवल पे और सेंट्रल लेवल पे, ठीक है। तो सेंट्रलाइजेशन के अगेंस्ट में थे कि सारा पावर एक ही के पास हो, वो सही नहीं है, ठीक है। तो क्या हो, पावर थोड़ी सी डाइल्यूटेड हो, सभी को मिले, ठीक। अगेन जैसे अगर आप देखेंगे ना तो he was a Gandhian follower, ठीक है। तो गांधीयन फिलोसफी के फॉलोवर थे। इनफैक्ट इनकी जो पीएचडी वगैरह की थीसिस भी देखोगे आप तो उन्होंने कुछ सॉल्ट टैक्स, मतलब गांधी जी से ही जुड़ा हुआ था। तो गांधी जी का जो आइडिया है किस चीज का, ग्राम स्वराज का, गांधी जी का जो आइडिया है किस चीज का, ग्रास रूट डेमोक्रेसी का, उन चीजों पे फोकस किया, बॉटम टू टॉप अप्रोच पे फोकस किया, ठीक है। तो based on the premises of democratic socialism and Chaubhuja राजनीति, तो डेमोक्रेटिक सोशलिज्म की बात करते हुए, चौभुजा राजनीति की बात करते हुए, ठीक है, Lohia supported a party of socialism, ठीक है, इन्होंने पार्टी ऑफ सोशलिज्म की बात करी as an attempt of merging all political parties. उन्होंने बताया कि इतनी सारी पॉलिटिकल पार्टीज आपस में लड़ रही है, सारी चीजें मतलब सत्यानाश है सब, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि सारी लड़ाइयों का समाधान क्या है कि हम एक पार्टी ऑफ सोशलिज्म बनाएं। तो अब अगेन सोशलिज्म, यहां पे जो सोशलिज्म की बात करें, it is not associated with the socialism of Russia. यहां पे उनका सोशलिज्म अलग है, वो डेमोक्रेसी की भी बात कर रहे हैं, वो कम्युनिज्म की भी बात कर रहे हैं, वो एक मिक्स बनाना चाह रहे हैं ना। तो वो क्या बात करते हैं अपनी चौभुजा राजनीति के हिसाब से, साथ ही साथ डेमोक्रेटिक सोशलिज्म के हिसाब से पार्टी ऑफ सोशलिज्म बनाने की बात करते हैं। अब ये पार्टी ऑफ सोशलिज्म क्या है, तो party of socialism according to Lohia should have three symbols. Party of socialism में तीन चीजें होना चाहिए, spade, vote and prison. Spade मतलब क्या होगा कि सबसे पहले तो आप वो पार्टी ऑफ सोशलिज्म जो बनाओगे, ठीक है, जिससे आप क्या कर सकते हो कि जो अलग अलग दूसरी समस्याएं, दूसरी आ, कह सकते हैं पॉलिटिकल पार्टीज, उन सबको मर्ज करके आप ऐसा बनाओ कि सारी पार्टीज स्पेड का, स्पेड पे फोकस करें। स्पेड मतलब क्या है, प्रिपेयर टू मेक एफर्ट्स, सारी पार्टीज काम करें, ठीक है, बातें ना करें, काम करें, ठीक है। Power of voting, power of voting मतलब क्या है, यहाँ पे अब पार्टीज काम करेंगी, उन पार्टीज को काम करना होगा, लेकिन उन पार्टीज को काम करने के लिए जो बोलते हैं ना सपोर्ट कौन देगा, जनता देगी, जनता के पास में पावर होना चाहिए, पावर टू वोट, ठीक है। एंड प्रिजन, अब प्रिजन मतलब क्या है कि अब देखो पॉलिटिकल पार्टी काम कर रही है, इंसान मतलब जो आम जनता है वो बता रही है कि क्या काम करना है, अपनी वोटिंग पावर के थ्रू उन्हें चूज कर रही है। लेकिन अब क्या होगा ना कि जब काम होगा तो लोगों, people should be willing to make sacrifices, ठीक है। काम करने वाला अपना समय सेक्रीफाइस करें, ठीक है, जहां काम हो रहा है वहां लोग अपनी जगह सेक्रीफाइस करें, टाइम सेक्रीफाइस करें। तो उस तरह से क्या है, लोगों को डेवलपमेंट अचीव करना है, लोगों का वेलफेयर होना है, तो उसके लिए लोगों को सेक्रीफाइस भी करना होगा। Willingness to make sacrifices, again क्या है, तो होलिस्टिक व्यू रखा है इन्होंने भी, इंडिविजुअलिस्टिक व्यू नहीं रखा है कि सोसाइटी में इंडिविजुअल एटम्स जो है वो सारे मिलकर काम करेंगे, एक होलिस्टिक व्यू रखने की बात करी यहाँ पे, ठीक है। विलिंगनेस टू मेक सेक्रीफाइसेस मतलब क्या है कि सामाजिक उत्थान के लिए अगर व्यक्तिगत आपको नुकसान सहना पड़े तो सह लो, उस तरह से। क्लियर हो गया। तो पार्टी ऑफ Socialism, जिससे वो क्या है, सारी पॉलिटिकल पार्टीज को एक दिशा दे सकते हैं जिसमें स्पेड, वोट और प्रिजन पे फोकस किया जाए। फाइन। उसी के साथ साथ जैसे अगर देखेंगे ना तो पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन लाने की जब बात करते हैं Ram Manohar Lohia, तो उसमें ही gave important and important consideration to affirmative actions. Affirmative actions मतलब क्या है कि जैसे इन्होंने बात करा है कि इनइक्वालिटी जो है वो सिर्फ इकोनॉमिक तक सीमित नहीं है, कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटीज को भी खत्म करो। आप जब Ram Manohar Lohia को पढ़ते हो, एक्सक्लूसिवली इन्हें पढ़ते हो, तो आपको समझ में आएगा कि उनका जो मॉडल है कि इनइक्वालिटीज कैसे खत्म की जाए, तो caste based, religious based, economic, political, सभी तरह की इनइक्वालिटीज को खत्म किया जाए, ठीक है। तो giving consideration to affirmative action, Lohia argued that the policy of affirmative action should not only be for the downtrodden but also for the women and the non-religious minorities, ठीक है। तो ये जो पॉलिसी होना चाहिए ये क्या होना चाहिए, ठीक है, तो affirmative action should also should not only be for downtrodden, मतलब इकोनॉमिक ही ना हो बस कि जो सोसाइटी में नीचे रह गया सिर्फ उसी का उत्थान हो, ठीक है। It should also for be women and non religious minorities, ठीक है। तो वुमेन के लिए भी हो, रिलीजियस के अलावा भी जो नॉन रिलीजियस माइनॉरिटीज हैं, नॉन रिलीजियस मतलब कास्ट बेस्ड माइनॉरिटीज वगैरह हो गया, जेंडर बेस्ड माइनॉरिटीज हो गया, तो उनके लिए भी क्या हो, उनके लिए भी पॉलिसी हो, उनके लिए भी अफर्मेटिव एक्शंस लिए जाए। अफर्मेटिव एक्शन मतलब क्या है कि उनके उत्थान के लिए जो सरकारें क्या करती है, पॉलिसीज ला रही है, या फिर कह सकते हैं कि कोई प्रोग्राम बन रहा है, प्लान बन रहा है, तो उसमें इन सारी चीजों पे भी फोकस किया जाए। आया समझ में? तो Ram Manohar Lohia and Socialism, तो इस तरह से क्या होता है कि एक एक इंपॉर्टेंट लीडर्स को आपको ध्यान रखना होता है, उनके आइडिया को ध्यान रखना होता है। बेसिकली ये आपका फाउंडेशन बन रहा है यहाँ पे। आप और ग्रेजुएशन लेवल पे इनको डिटेल में पढ़ोगे, इनके ऊपर बुक्स पढ़ोगे, इनके ऊपर हो सकता है आप कोई पीएचडी लिख रहे हो आज से दस साल बाद, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, उस तरह से लेकिन इंटरेस्ट आपको डेवलप करना है, इंटरेस्ट डेवलप करना है, तो ये क्या है, ये आपके लिए एक प्लेटफॉर्म बन गया कि आपने इनके बारे में इलेवन ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था, जयप्रकाश नारायण के बारे में, Ram Manohar Lohia के बारे में, उनके आइडियाज के बारे में। ठीक इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में हम किसके बारे में पढ़ेंगे, तो दीनदयाल उपाध्याय और उनके इंटीग्रल ह्यूमनिज्म के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में दीनदयाल उपाध्याय के बारे में पढ़ेंगे। I hope आपको यहां तक चीजें समझ में आई है। Magnet brains पर इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियोस के फॉर्मेट में अवेलेबल है। इन वीडियोस को आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं।
यहाँ आपको class 12th से, किंडरगार्टन से class 12 तक सारा सब कुछ मिल जाएगा। करना कुछ नहीं है, सिंपल magnet brains dot com लिखना है वेबसाइट पर। गूगल पर जाकर आपके सामने एक वेबसाइट खुलेगी, उस वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो सारी क्लासेस के जो सब्जेक्ट्स हैं वो आ जाएंगे। आपको जो सब्जेक्ट पढ़ना है उस सब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लीजिए। सब्जेक्ट के अंदर में टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ आ जाएगा। आराम से घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करो। अपने जूनियर्स और क्लासमेट्स को भी बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.